Aaj Ki Baat, स्वागत। आज 9 जनवरी है। 9 जनवरी यानी कि बड़ा खास दिवस है। जैसे कि क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले इनकी पहली स्कूल यानी कि फुले दंपति की पहली स्कूल भिड़ेवाड़ा की, इसकी जैसे चर्चा होती है, बिल्कुल उसी चर्चा के साथ इस दिवस को जोड़ने का आज का दिन है। यानी कि आज Fatima Sheikh का जयंती दिवस है। 1831 में 9 जनवरी को Fatima Sheikh का जन्म हुआ। अब देखिएगा, दोनों की उम्र एक सी है, मात्र 6 दिन का फर्क। 3 जनवरी क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले का जन्मदिन और 9 जनवरी Fatima Sheikh का जन्मदिन। और ये दोनों मिलकर, इन दोनों शिक्षिकाओं ने मिलकर लड़कियों को पढ़ाना शुरू किया। ये भारतीयों द्वारा खोली गई जो पहली स्कूल है, वो स्कूल की ये दोनों शिक्षिकाएं, सावित्रीबाई फुले और Fatima Sheikh। Fatima Sheikh के विषय में बहुत कम जानकारी मिलती है, लेकिन जहां-जहां बहुजन आंदोलन में, अ, क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले की बात होती है, अ, ज्योतिबा फुले की बात होती है, उनके स्कूल की बात होती है, तो Fatima Sheikh उसमें जुड़ ही जाती है, लेकिन उसके बाहर इनकी चर्चा नहीं है। अब देखिएगा, इसको तो विडंबना कहा जाएगा इतिहासकारों की कि उन्होंने ना ज्योतिबा फुले, ना क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले और ना ही Fatima Sheikh और ना ही उस्मान भाई, उस्मान शेख, इनका कहीं जिक्र लिखा। लेकिन, अ, जब जब क्रांतिबा ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले की बात होती है तो उस्मान शेख की बात जरूर आती है। आप, अ, समझिएगा कि जब यहाँ की ये दकियानुसी व्यवस्था के खिलाफ क्रांतिबा ज्योतिबा फुले और क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले जब खड़े हुए तो उनके घर से भी विरोध शुरू हुआ। उनके पिता गोविंदराव फुले ने उनसे सीधे कह दिया कि भाई आप इस घर में नहीं रह सकते, घर से निकाल दिया। और, अ, ज्योतिबा फुले जहां पहुंचे वो अपने मित्र के पास, मियां उस्मान शेख उनके मित्र थे, और, अ, अपने मित्र के पास पहुंचे और मित्र ने उन्हें आसरा दिया। यानी कि सावित्रीबाई फुले, ज्योतिबा फुले, उस्मान शेख और उनकी बहन Fatima Sheikh, ये चारों लोग मिलकर रहने लगे एक घर में। अब आप इस बात को समझिएगा कि जब सामाजिक परिवर्तन की ये जो बयार चली और उस वक्त में सामाजिक परिवर्तन के लिए ये जो बीड़ा उठाया फुले दंपत्ति ने, तो उस्मान शेख का ये जो परिवार है, ये परिवार ज्योतिबा फुले के साथ बिल्कुल कांधे से कांधा मिलाकर खड़ा था।
उस वक्त को याद कीजिएगा, 1831 की बात है। 1831 Fatima Sheikh का जन्मदिन और 1831 का वही वर्ष जब क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फूले का जन्मदिन आता है। उस वर्ष में जहाँ तक हम याद कर पाते हैं कि लगभग 1827 के आसपास हमारे यहाँ स्कूलें खुलना शुरू हुआ था, लेकिन वो ब्रिटिश इंडिया का वक्त था और जो क्रिश्चियन मिशंस थे वो स्कूलें चला रहे थे और उन स्कूलों में अपने बच्चों को बहुत कम लोग भेजते थे। उसमें भी पुरुष प्रधान मानसिकता, लड़कियों को नहीं पढ़ाना, लड़कियों को तो पढ़ाने की अनुमति हमारे यहाँ जो वर्णवादी व्यवस्था है उस व्यवस्था ने तो कभी उसकी परमिशन ही नहीं दी, तो ये तो पढ़े नहीं। लेकिन कुछ परिवार जो ऐसे थे, खासकर इस्लामिक समुदाय में, हिंदू समुदाय में ये बात देखने को नहीं मिलती, लेकिन इस्लामिक परिवार में तो ऐसी स्थिति थी कि वहाँ बच्चियों को पढ़ाया जाता था, लेकिन बहुत आयत में पढ़ाया जाता था या नहीं ये तो नहीं कह सकते। लेकिन उस्मान शेख ने अपनी बहन को ज़रूर इसमें दाखिला दिलवाया था। उसके पीछे शायद वो कारण कारण भी रहे होंगे जो अब की बार कारण होते हैं कि भाई मिशन स्कूल में पढ़ने से धर्म पर बदला जाता है। ये जो बात आती है ये बात शायद उस वक्त भी रही होगी। आ, लेकिन हम ये समझे कि Fatima Sheikh पढ़ने लगी थी, सावित्रीबाई Fatima Sheikh के साथ पढ़ने लगी। उस स्कूल में दोनों सखियां एक साथ जाती थी, दोनों बहनें एक साथ जाती थी पढ़ने, और पढ़ते पढ़ते जब उनकी यहाँ पढ़ाई पूरी हुई तो उसके बाद वे शिक्षिका की ट्रेनिंग लेने के लिए भी दोनों साथ साथ गई और दोनों ने साथ मिलकर ये भिड़ेवाड़ा में जब स्कूल शुरू किए फुले दंपति ने, तो इस स्कूल में भी फातिमा बिल्कुल बराबरी में उस शिक्षा कार्य में सावित्रीबाई फुले के साथ रही। अब आप देखिएगा कि जब हम क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले को भारत की, आधुनिक भारत की पहली महिला शिक्षिका कहते हैं, तो Fatima Sheikh भी बराबरी से उनके साथ खड़ी हो जाती है और वो भी पहली महिला शिक्षिका खड़ी ही होती है। बहुत कम उनको ये सम्मान मिलता है। बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि Fatima Sheikh मुस्लिम समुदाय की पहली महिला शिक्षिका, इस बात का दर्जा देते हैं। और लेकिन जितना स्पेस, जितनी जगह क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले को मिलती है, बिल्कुल उस बराबरी में फातिमा को नहीं रखा जाता। लेकिन आपको बताएं कि क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले इसमें क्या कहती हैं, तो क्रांति ज्योति सावित्रीबाई कहती है, एक एक बार एक छोटा प्रसंग है जो उन्होंने स्वयं लिखा है।
वो कहती हैं कि भाई तबीयत ठीक नहीं है, ज्योतिबा जी को लिख रही है, पत्र भी लिख रही है कि हाँ मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आ, सुधार तो हो रहा है, लेकिन इस वक्त स्कूल को फातिमा ही संभाल रही है और बहुत अच्छे से संभाल रही है। तो एक मुख्याध्यापिका के रूप में उन्होंने स्कूल को संभाला, मतलब सावित्रीबाई फुले की अनुपस्थिति में Fatima Sheikh ने स्कूल को संभाला, दोनों ने मिलकर उस स्कूल को चलाया। अब जैसा कि हम कहते हैं कि भाई सावित्रीबाई पर जिस तरह से आ, उनको जिस विरोध का सामना करना पड़ा स्कूल चलाते हुए, जैसे उन पर गोबर फेंका गया, कीचड़ फेंका गया, तो क्या इसका सामना फातिमा जी ने नहीं किया होगा? ये बात भी सोचने वाली है। और इसलिए इन दोनों का जो योगदान है, वर्तमान में हम जो देखते हैं कि लड़कियां जितनी विकसित हुई है, लड़कियों में जो विकास दिखाई देता है, उनका शैक्षिक, उनका सांस्कृतिक, उनका धार्मिक, उनका एक व्यक्तित्व के रूप में जो विकास दिखाई देता है, ये सारे विकास में फातिमा और सावित्रीबाई दोनों का बराबर का योगदान है। इस योगदान के लिए फातिमा और सावित्रीबाई ये दोनों ये दोनों क्रांति ज्योति, ये एक साथ खड़ी होती है और इनका उतना ही जब योगदान आता है तो आज के विकसित जीवन को जब हम याद करते हैं तो हमने फातिमा जी और सावित्रीबाई इन दोनों को याद करना चाहिए। Fatima Sheikh ये वैसे उस्मान शेख की बहन, लेकिन उस्मान शेख, ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले और Fatima Sheikh, ये चार लोग हैं जिन लोगों ने मिलकर इस शिक्षा के आंदोलन को आगे बढ़ाएं। आप समझिएगा कि कोई एक व्यक्ति इस काम को आगे नहीं बढ़ाते हैं, उस एक व्यक्ति की पहल के साथ बहुत सारे कांधे उससे जुड़ते चले जाते हैं। सगुना इनके साथ आ जाती है जो ज्योतिबा फुले की बहन है, तो ये भी साथ में मिलकर इस पूरे आंदोलन को आगे बढ़ाते हैं। तो ये आंदोलन ऐसे आगे बढ़ा और आज कहीं हम इतना ये जो विकसित जीवन है, इस विकसित जीवन को देख रहे हैं। तो इस बात को हमने आज Fatima Sheikh को जब याद कर रहे हैं उनके जयंती दिवस पर, तो आप समझिएगा कि Fatima Sheikh को शायद आपको याद होगा पिछले साल गूगल ने एक डूडल बनाया था Fatima Sheikh पर, और तब पूरी दुनिया में Fatima Sheikh की चर्चा होने लगी। उसके पहले बहुत कम लोग इस पर बातचीत करते थे, बहुजन आंदोलन में केवल इसकी बातचीत होती थी। जब जब क्रांति ज्योति की बात आती थी सावित्रीबाई फुले की, तब तक Fatima Sheikh की बात आ जाती थी, उस्मान शेख की बात आ जाती थी, लेकिन उसके बाहर कभी इसकी चर्चा नहीं होती थी। आप समझिएगा कि ये कोई धर्म, संप्रदाय इसकी बात नहीं है, बल्कि ये लड़कियों के पढ़ाई की बात है, लड़कियों को ऊंचा उठाने की बात है, लड़कियों को सम्मान दिलवाने की बात है, उनके सशक्तिकरण की बात है। और इस कार्य में ये जो जोड़ी है आधुनिक समय में, ये बड़ी महत्वपूर्ण जोड़ी रही। इनके साथ सगुना का भी नाम आता है, मतलब क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले, Fatima Sheikh और सगुना, ये सब एक साथ मिलकर ये इस काम को आगे बढ़ाते हैं। और इस रूप में शिक्षा के क्षेत्र में ये वो माँ हैं जिन्होंने अपनी बच्चियों को इतना बेहतर बनाने के लिए उस वक्त बहुत कष्ट सहे और कष्ट सहकर ये जो वर्तमान की स्थिति है, जिस स्थिति में हम देखते हैं कि लड़कियां आज नेतृत्व करने लगी है, ये नेतृत्व करने की क्षमता भी उन लोगों के त्याग और बलिदान और परिश्रम से मिली है। तो आज उस त्याग, बलिदान और परिश्रम को जो Fatima Sheikh से आता है, उसे हम अभिवादन करते हैं और Aaj Ki Baat को यहाँ रोकते हैं।